मार्च की तैयारी के लिए जनजागरन प्रचार पसार अभियान चल रहा है 24 फरवरी को पटना के लिए प्रस्थान किया जाएगा भागपा मालिक के द्वारा जैनेगर आज पताना टोला में फूलो देवी के अध्यक्सता में इसको लेकर जनसभा आयुजित की गई इसको सम्भूधित करते हुए प्रकंड सचीव भूसन सिंग ने कहा कि मोधी सरकार देश में महगाई बेरुजगारी सामपरदाई की हिंसा दलितों गरीबों और महिलाओं पर बढ़ रहे हमला पर निस्क्रिये है लेकिन जन विरोधी C.A.N.P.R. NRC जैसा काल बानूं लाकर लोगों पर ठोपा गया है जिसमें गरीब मजदूर आदिवासी भूमिहीन अल्पसंख्याग प्रभावित होंगे इक्रम के बारेम जन कहीं दोगे भागपा माले के दुआरा यह सभा आयोजित किया गया है और सभा के माध्यम से हम यह कहना चाहते हैं कि पुरे बिहार के अंदर जो जल जीवन हर्याली और अन बहाना बना करके बिहार सरकार के दुआरा बिना बेकल्पिक बेवस्था के ही गरीबों को उजारा गया है उनको उजारने पर रोक लगे और खास करके बिहार में CAA, NRC, NPR लागू नहीं हो इसके लिए 25 फरवरी को बिहार बिधान सभा के समक्ष हम लोग मार्च करेंगे और परदसन करेंगे उसी रोज भागपामाले के जो विधायक है वो जनता के सवाल पर और जो हमारे मुद्दा है उस मुद्दा के सवाल पर अंदर में विधान सभा के अंदर भी वह परदसन करेंगे और बाहर परदसन करने के लिए हम लोग पुर्य जोर सोर से तैयारी कर रहे हैं और जैनगर से हजारों के संख्या में यह लोग विधार विधान सभा मार्च में 25 तारी को हम लोग पतना पहुचेंगे इसके लिए 24 फरवरी को ही जैनगर से हम लोग इसरेली में जाने के लिए पुरिये जोर सोर से तयारी कर रहे हैं इसलिए आज यह सभा आयोजित किया गया था गूशन सिंग भागपा माले पर्खंशचीव जैनेगा